जीतन राम मांझी गरीबों के मसीहा लालू प्रसाद यादव जी के पद चिन्हों पर चलने का काम करेंगे। और जब आदरणीय लालू प्रसाद यादव उनसे उस समय अस्पताल में थे, जब अस्पताल से आएंगे, मैंने कहा था उन दिनों, तब तो अस्पताल वे तेजस्वी प्रसाद यादव जब उप मुख्यमंत्री थे और उन पर बेवजह आरोप लगा था और माननीय मुख्यमंत्री जी कहते थे कि पब्लिक डोमेन में इनको जवाब देना चाहिए, तब माननीय मुख्यमंत्री को भी पब्लिक डोमेन में जाकर जवाब देना चाहिए।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। एक तरफ जहां bihar सरकार में शामिल बीजेपी और जेडीयू एक दूसरे पर तंज कस रही है, इससे साफ पता चल रहा है कि bihar में एनडीए की सरकार में कुछ सही नहीं है। तब वहीं अब छोटी पार्टियां भी एक दूसरे पर हमलावर है। हम बात कर रहे हैं उपेंद्र कुशवाहा का, जहां उन्होंने बीजेपी को खुली चुनौती दिए हैं, कहें कि अगर नीतीश कुमार के खिलाफ कोई एक शब्द भी बोलेगा तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। इस पर हम बात करने आए हैं आरजेडी के विधायक और प्रवक्ता, मुखर प्रवक्ता हैं Bhai Virendra, इनसे बात करेंगे कि सर इस बयान को, उपेंद्र कुशवाहा के बयान को आप किस रूप में देख रहे हैं?
देखिए, ये सब बीजेपी और जदयू का मेली कुश्ती है, एनडीए का, और इस बयान से यही लगता है कि विपक्ष की भूमिका को लोग समाप्त करना चाहता है। जब हमारे नेता तेजस्वी प्रसाद यादव जब उप मुख्यमंत्री थे और उन पर बेवजह आरोप लगा था और माननीय मुख्यमंत्री जी कहते थे कि पब्लिक डोमेन में इनको जवाब देना चाहिए, तब माननीय मुख्यमंत्री को भी पब्लिक डोमेन में जाकर जवाब देना चाहिए, तब तक इस्तीफा दे देना चाहिए। ये टूना पांडे ने जो कहा है वो सही है, वो सही है कि गलत है, पब्लिक डोमेन में इनको भी जाना चाहिए और जनता को ये लोग मूर्ख न बनावे।
जी, परिस्थितियों की सरकार है।
बहुत से लोग हैं नए नए नमाजी हो गए हैं, प्याज ज़्यादा छील रहे हैं, खा रहे हैं और प्रमोशन के फेरा में हैं। बहुत से लोग केंद्र में मंत्री थे, यहाँ आके विधान परिषद सदस्य हो गए हैं। वो चाहते हैं कि मेरा प्रमोशन हो, इसलिए इस तरह के बयानबाजी कर रहे हैं और ये मिली कुश्ती है एनडीए का।
जी, एक तरफ जीतन राम मांझी भी मसीहा बन करके खड़े हैं, अपना बड़ा दरिया दिल दिखा रहे हैं, लगातार बयान कर रहे हैं कि हम नीतीश सरकार में रहेंगे, लेकिन हम उनके जो कार्यकाल हैं हम उस पर अगर सही नहीं रहेगा तो सवाल भी उठाते रहेंगे। इसको आप किस रूप में देख रहे हैं?
उन्होंने जो कुछ कहा है सही कहा है और समय आने दीजिए। जीतन राम मांझी गरीबों के मसीहा लालू प्रसाद यादव जी के पद चिन्हों पर चलने का काम करेंगे। आने दीजिए, समय आने दीजिए।
क्या लगता है कि सचमुच में वो लोगों की मदद करना चाहते हैं या फिर राजनीति हो रही है?
निश्चित निश्चित। देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि कोई सिद्धांत आइडियोलॉजी अब नहीं रहा।
और एनडीए के पास कोई आइडियोलॉजी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ पैसा लूटना, लोगों को परेशान करना, जात के नाम पर परेशान करना, जात के नाम पर कहीं मदद करना, यही सरकार का है, कोई आइडियोलॉजी नहीं है। इसलिए जीतन राम मांझी जी समझ रहे हैं कि उनको परेशान किया जा रहा है, उनके लोगों का कोई काम नहीं हो पा रहा है, चाहे मुकेश सहनी जी हों, माननीय मुकेश सहनी जी हों या जीतन राम मांझी जी हों, वो अपने आप को अपमानित समझ रहे हैं और उनका कोई काम नहीं हो पा रहा है, इसलिए वो अल्टीमेटम भी दिया है उन्होंने। और आने दीजिए समय, समय का इंतज़ार कीजिए,
कहीं आप लोग भी अंदर अंदर कुछ ऐसा खिचड़ी तो नहीं पका रहे हैं? ऐसा लग रहा है कि मांझी और मुकेश सहनी आपकी पार्टी में शामिल हो सकते हैं।
आने दीजिए समय, अभी तो कुछ नहीं कहा जा सकता, अभी तो कोरोना काल है और कोरोना काल में ये सब बात करना उचित नहीं है।
यानी कुल मिलाकर के कहा जाए तो लगता है कि bihar की राजनीति में कुछ बदलाव होने वाले हैं।
आने तो पहले भी कहा था मैंने, कोरोना काल जब शुरू हुआ था,
शामिल हो रहे हैं आपकी पार्टी में दोनों।
मैं जब बंगाल में चुनाव हो रहा था, उसी दिन उन दि, उन्हीं दिनों मैंने आपको ही दिया था, चाहे कई चैनल को दिया था कि bihar में भी खेला होबे।
जी। जी।
और जब आदरणीय लालू प्रसाद यादव उनसे उस समय अस्पताल में थे, जब अस्पताल से आएंगे, मैंने कहा था उन दिनों, तो अब तो अस्पताल से आएंगे, कोरोना काल ख़त्म होगा, patna आएंगे तो खेला होबे।
एक तरफ bihar में वैक्सीनेशन को लेकर के जो है वो कवायदें तेज हो गई है। राज्य सरकार हो या फिर स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे दावे कर रहे हैं कि जल्द ही वैक्सीनेशन सभी लोग को दे दिया जाएगा। क्या लगता है कि पूरा हो पाएगा ये?
देखिए, वैक्सीनेशन के सवाल पर सरकार सजग नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को संज्ञान लेना पड़ रहा है और ये लोग बात बनाना जानते हैं, चाहे वो टीवी चैनल पर या प्रिंट मीडिया में केवल बयानबाजी कर रहे हैं और सब नेताओं का केवल बयान आ रहा है। सरजमीन की हकीकत को आप देखिएगा तो आपको लगेगा कि ये सरकार को कैसे तुरंत हटा देना चाहिए, चाहे वो केंद्र की सरकार हो चाहे राज्य की सरकार हो bihar की, कैसे इन लोगों को हटाया जाए। जनता भी आज तैयार है, जनता को बहुत तकलीफ हुई है, जात से ऊपर उठकर, पार्टी से ऊपर उठकर हर लोग अब सोचने को मजबूर हो गए।
जी, लालू प्रसाद यादव भी जेल से बाहर आ गए हैं, क्या लगता है कि कब आप लोग की जो है वो तैयारी जो है वो?
अरे भाई, ये कोरोना काल ख़त्म होने दीजिए, वो आएंगे bihar में, patna आएंगे और खेला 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 होबे।
जी, bihar राजनीति तेज हो जाएगी।